Good morning students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, I am your SS teacher Sushma ma'am. Students, अब हम रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड और फोर्थ आवर पास्ट का रिवीजन की वीडियो मैंने आपके पास सेंड कर चुकी हूँ और today we start now chapter five. Students, chapter five के question answer की जो वीडियो मैं अब अभी आपके पास सेंड करूँगी, उससे पहले आप चैप्टर फाइव की जो वीडियो मैंने आपके पास सेंड कर रखी है, पहले उनको ध्यान से सुनना है और लेसन को समझना है। उसके बाद जो एक्सरसाइज के question answer हैं आप आसानी से समझ सकते हैं। Okay students, so start now chapter five exercise. What was the demand of Rani Lakshmibai of Jhansi that was refused by the British? British, uh, rule time में जो झांसी की रानी थी वो अपोजिशन में थी ब्रिटिशर की। उस टाइम पे रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा एक डिमांड रखी गई थी। क्या डिमांड थी और उस डिमांड को क्यों रिफ्यूज़ किया गया था बाय द ब्रिटिश अंग्रेजों के द्वारा? आंसर है Rani Lakshmibai of Jhansi wanted the East India Company to recognise her adopt son as the higher heir to the kingdom after the death of her husband. This demand was refused by the British. Rani Lakshmibai Jhansi की जो चाहती थी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो मान्यता दे दे, रिकग्नाइज कर दे कि जो उसने उसका बेटा जो अडॉप्ट कर रखा, गोद लिया हुआ बेटा है, वो उसके पति की मृत्यु के बाद उसकी राजधानी का उत्तराधिकारी होगा, यानी कि जो उसने गोद ले रखा है बेटा वह ही उसकी राजधानी का उत्तराधिकारी बने। लेकिन अंग्रेजों ने इस डिमांड को मना कर दिया, मानने से मना कर दिया। Second question, what did the British do to protect the interest of those who converted to Christianity? Christianity में यानी कि जो ईसाइयों को धर्म को चेंज करने में ईसाई जो ब्रिटिशर थे वो इंडियन को क्या कहते थे कि अगर आप ईसाई धर्म अपनाओगे तो आपके जो इंटरेस्ट हैं हम उनका ध्यान रखेंगे, उनकी हम केयर करेंगे। तो इस प्रकार ईसाई धर्म को बदलवाने के लिए इंडियंस को कैसे प्रेशराइज किया गया था? आंसर है इन 1850 में ए न्यू लॉ अलाउड, एक नया कानून बनाया गया, लागू किया गया। An Indian who had converted to Christianity, अगर कोई इंडियन हिंदू धर्म को छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाता है, ईसाई ईसाई धर्म को में कन्वर्ट करता है, in to inherit property of his ancestry, यानी कि अगर कोई हिंदू धर्म को छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाता है तो उसकी जो पूर्वजों की प्रॉपर्टी है, संपत्ति है, वो उसको मिली रहेगी, नहीं तो उसकी प्रॉपर्टी छीनी जा सकती है। This law made it easier to convert to Christianity. इस प्रकार इस कानून के कानून के द्वारा ईसाई धर्म को बदलवाने में, हिंदू धर्म से ईसाई धर्म में बदलवाने में आसानी हो सकती थी। Okay student, question number third, what problem did the sepoy have to new Cartridges that they were asked to use. जो नए कार्ट्रिजेस थे, कारतूस थे, वो सिपाही के द्वारा जो सोल्जर, सोल्जर्स थे, क्या सैनिक थे सेना के अंदर, क्यों मना कर दिया गया था नए कारतूस का प्रयोग करने में, क्यों ऐतराज था? New cartridges were suspected of being coated with the fat of cows and pigs. जो नए कारतूस थे उस पर सस्पेक्ट था, संदेह था कि उसके ऊपर एक कोट लगाया गया है, किसकी फैट का, काउज एंड पिग्स, सुअर और गाय की जो फैट है उस जो कारतूस था उसके ऊपर उसकी लेप लगाया गया है। Both Hindu and Muslim sepoy were offended by the introduction of this cartridge. इस प्रकार जो हिंदू और मुस्लिम सैनिक थे उसके अंदर, हिंदू मुस्लिम जो सैनिक थे, उन्होंने सोचा, जो सेना के अंदर सैनिक थे उन्होंने ये लगा कि इस प्रकार के से जो ब्रिटिशर हैं वो हमारे धर्म को ख़त्म करवाने की कोशिश कर रहे हैं, नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। Their religious sentiments were affected. ये उनको लगता था कि उनके धर्म को प्रभाव, प्रभावित करेंगे इस प्रकार का जो कोट है। And this was the reason they refuse to this cartridge. इस प्रकार ये सबसे बड़ा कारण था कि उन्होंने इन कारतूस को प्रयोग करने से मना कर दिया। तो they were, they felt that British were trying to insult their religion. इसलिए वो क्या मानते थे कि जो अंग्रेज़ हैं हमारे धर्म की इंसल्ट कर रहे हैं, बेइज्जती कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं, इसलिए अपने धर्म को न छोड़ने के लिए उन्होंने कारतूसों को यूज करने से मना कर दिया। Next question number fourth, how did the last Mughal emperor live the last year of his life? जो लास्ट एम्परर थे, लास्ट मुगल एम्परर थे, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, वो जो लास्ट टाइम था अपनी लाइफ के, जो लास्ट फाइव ईयर थे उसकी लाइफ के, इन जेल, जेल में गुजारे थे, Rangoon along with his wife, अपनी पत्नी के साथ उसने जेल में, रंगून जेल में भेज दिया गया था और वो वहीं पर 1858 में भेजा गया था। कब भेजा गया था? 18, ये लेसन में अच्छी तरह समझाया गया है। और वहीं पर उसकी 1862 में डेथ हो गई थी। तो इस प्रकार जो फाइव इयर्स थे उन्होंने वहीं जेल में गुजारे थे। ओके स्टूडेंट्स, उसकी बेगम थी उसके साथ में जीनत महल, वो भी उसके साथ में रंगून जेल में थी। Next question, what could be reason for the confidence of the British rulers about their position in India before May 1857? जो 1857 का विद्रोह हुआ था उससे पहले की जो पोजीशन थी, स्थिति थी, उसको लेकर जो ब्रिटिश रूलर थे उनके आत्मविश्वास के क्या रीज़न थी, उनका आत्मविश्वास इतना ज़्यादा, कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा कैसे था, वो क्या रीज़न थी। First reason, the reason for the confidence of British ruler about their position, वो अपनी स्थिति को लेकर इतने आत्मविश्वास में थे 1857 से पहले, पर टू में डिस्क्राइब बिलो, नीचे दिए गए हैं। First reason, there were several riots, rebellions and revolts which occurred before May 1857। 1857 से पहले बहुत सारे क्या हुए थे, दंगे हुए थे, विद्रोह हुए थे, क्रांति हुई थी। तो इस प्रकार but all these were localised, वो थोड़े से एरिया के अंदर ही हुए थे, जो भी लोगों के द्वारा दंगे फसाद किए गए थे, विद्रोह किए गए थे, आंदोलन किए गए थे, तो वो थोड़े से लोगों के द्वारा किए गए थे। Were suppressed by the British then and there, इनकी उन दंगों को दबाया गया, उसी समय दबा दिया गया था और अंग्रेज इससे आराम आसानी से उनको दबा सके थे। In the mid eighteen century, eighteen century के मिड में नियर अबाउट 1750 के आसपास, the power of नवाब, जो नवाबों की पावर थी, राजा थे, जमींदार थे, वर इरोडेड, उनकी पावर को छीन लिया गया था। The freedom of Indian ruler were reduced, जो भारतीय शासक थे उनकी पावर को रिड्यूस किया गया, कम किया गया। Their arm force were disbanded, उनके पास अपनी जो खुद की सेना थी उसको खत्म कर दिया गया था। Their revenue and territories were take by the state, और उनके जो प्रांत थे या जिन प्रांतों से उनको रिवेन्यू मिलता था वो भी धीरे धीरे अपने कंट्रोल में कर रहे थे। तो इस प्रकार जो पावर थी राजाओं की वो कम होती जा रही थी। कब से पहले? 1857 से पहले की बात ये की गई है। Next question, what impact the Bahadur Shah Zafar support to the rebellion have to the people, the ruling family. यानी जो मुगल एम्परर का लास्ट बात रूलर थे बहादुर शाह जफर, उसके साथ देने से जो रेबेलियन थे, विद्रोही थे 1857 में, वो बहादुर शाह जफर के पास जाकर उनसे अपना नेता बनने के लिए बोला था, अपना लीडर बनने के लिए कहा था। तो क्या प्रभाव पड़ा था इस पर, इसका हम रीड करेंगे। There was a widespread impact on the people of the whole countries and its ruling family after Bahadur Shah Zafar support to the rebellion. यानी कि जो रेबेलियन था, जो विद्रोह था, वो पूरे देश में फैलाने के लिए, ज़्यादा एरिया में इसका इफेक्ट करने के लिए उन्होंने विद्रोह में बहादुर शाह जफर जो शासक फैमिली थी उसका सहारा लेने की कोशिश की थी लोगों के द्वारा। ये कौन कौन से यहाँ पर इम्पैक्ट बताए गए हैं। He wrote letter to all the chief, जो राजा था बहादुर शाह जफर, उसने उसके जितने भी मुखिया थे अलग अलग प्रोविंसेस में, प्रांतों में, उसने लेटर लिखे, पत्र लिखे रूलर्स ऑफ द कंट्री, जो देश के अंदर दूसरे शासक हैं मुगल से रिलेटेड, टू कम फॉरवर्ड, वो उनको जल्दी आने के लिए कहा। ऑर्गेनाइज एक confederacy of Indian state to fight with British. उन्होंने कहा कि हम एक संस्था बनाएँगे, कॉन्फेडरेसी बनाएँगे, जिससे हम अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सकें। लेटर किसने लिखा? बहादुर शाह जफर ने, क्योंकि जो जनता थी वो बहादुर शाह जफर को अपना लीडर बनाना चाहती थी, इसलिए उसने अपने जितने रूलर थे, मुगल रूलर थे, दूसरे प्रोविंसेस में चीफ थे, उनके पास लेटर लिखा एक इकट्ठा होकर संस्था बनाने के लिए और मिलजुल कर फाइट करने against the British. All small and big kingdom, जितनी मुगलों की छोटी और बड़ी राजधानियाँ थी, किंग्स थे, राजा थे, नवाब थे एंड दूसरे राजकुमार थे, प्रिंसेस थे, जमींदार थे, मुखिया थे, इवन मैन हिंदू और मुस्लिम रिलीजियस, यानी चाहे वो हिंदू धर्म के थे चाहे वो मुस्लिम धर्म के थे। Leader welcome this initial step taken by the emperor and join hand to be rebel against the, वो सब खुश थे, जो भी राजा थे, जमींदार थे, मुखिया थे, राजकुमार थे, नवाब थे, वो सब खुश थे कि, कि जो बहादुर शाह जफर के द्वारा कदम उठाए गए हैं, स्टेप लिए गए हैं, वो अच्छे हैं, इसलिए सभी राजाओं के द्वारा उसकी साथ दिया जाने के लिए हाँ कर दी गई। उन्होंने कहा कि हम बहादुर शाह जफर की मदद करेंगे। Question number seven, how did the British success in securing the submission of the rebel land owner of Awadh? तो क्या अवध के जो लैंड ओनर थे, जो विद्रोह कर रहे थे, अवध के लैंड ओनर जमींदार थे, क्या वो अंग्रेज़ों का समर्पण करवाने के लिए योग्य थे? क्या वो सफल हुए थे अंग्रेज़ों को समर्पण करवाने में? आंसर है the British success in securing submission of the rebel land owners, यानी कि जो लैंड ओनर्स थे, विद्रोही थे अवध के, उनको समर्पण करवाने में सफल हुए थे। अडोप्टिंग वेरियस मेथड, उनके द्वारा कुछ मेथड बनाए गए थे, उन मेथड के according they announced reward for loyal land owners, उन्होंने कहा कि हम, उन्होंने घोषणा कर दिया, अनाउंस कर दिया कि जो लोयल हैं, वफादार लैंड ओनर्स हैं, जमींदार हैं, हम उनको रिवार्ड देंगे, इनाम देंगे। They second, they were assured that they would be allowed to continue to enjoy traditional right over this land. उन्होंने भरोसा दिलवाया कि अगर आप कंटिन्यू हमारी बातों को मानेंगे तो आप अपने जो तुम्हारे ट्रेडिशनल राइट हैं, तुम्हारे परंपरागत अधिकार हैं, जो तुम्हारी ज़मीन है उसका अधिकार तुम्हारे को दिया जाएगा। अगर कोई जमींदार हमारे खिलाफ खड़ा होगा तो ये अधिकार नहीं दिए जाएंगे, और कोई जमींदार हमारा साथ देगा तो ये अधिकार दिए जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये था अवध के विद्रोहियों को समर्पण करवाने के तरीके, method. Next question eight, in what ways did the British change their policies as a result of the rebellion of 1857? 1857 का जो विद्रोह था, विद्रोह था, उसकी जो पॉलिसीज थी उसका क्या परिणाम रहा, नीतियाँ किस प्रकार बदली थी, जो परिणाम आया था, रिजल्ट था, उस रिजल्ट के बाद किस प्रकार अंग्रेजों ने अपनी पॉलिसीज को चेंज किया। आंसर है Change in the policies of the British after the suppression of the rebellion of 1857. 1857 का जो विद्रोह था उसको दबाने के लिए कौन-कौन सी बगावत को दबाने के लिए कौन-कौन सी पॉलिसीज अपनाई थी? फर्स्ट, ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश जो ताज था, रानी थी जो ब्रिटिश की, took over the control of administration. सारा जो एडमिनिस्ट्रेशन था, प्रशासन था, वो किसके कंट्रोल में हो चुका था? ब्रिटिश क्राउन, यानी कि जो ब्रिटिश की महारानी थी उसके कंट्रोल में हो गया था। कब, किसके बाद? 1857 के रेबेलियन के बाद। The British Parliament passed an act in 1859। अंग्रेजों की जो संसद थी उसके द्वारा एक कानून पास किया गया। कब? नाइन, 1859 में। अंडर विच, इस एक्ट के अंतर्गत the power of the East India Company were transfer to the British crown. यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर थी, पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थी पावर इंडिया के अंदर रूल करने की, लेकिन अब ये सारा जो पावर थी किसको दी गई थी? ब्रिटिश क्राउन को, अंग्रेजों की महारानी को। The British government was now directly responsible for ruling India. अब जो ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटेन की महारानी थी, वो प्रत्यक्ष रूप से भारत में शासन करने के लिए तैयार थी। Provided a sense of security local rulers, जो देसी रियासतों के राजा थे उनकी सिक्योरिटी के लिए, सुरक्षा के लिए, the ruling chief of the country were assured that their territories would never be annexed by the British. जो मुखिया थे देसी रियास-, रियासतों के, उनको भरोसा दिलवाया गया कि अगर आप अपने जो तुम्हारे प्रांत हैं, भविष्य में कभी भी उनके जो एरिया है उन पर अंग्रेजों के द्वारा कंट्रोल नहीं किया जाएगा। However they had to swear agencies to the British crown. They also abolished doctrine of lapse, thereby the allowing rulers to pass on their kingdom to adoption. उनको कहा गया कि जो एजेंसीज हैं वो अब उनके जो गोद लिए हुए बेटे हैं, डॉक्ट्रेन की जो लैप्स की नीति है उसको भी ख़त्म कर दिया गया था जो डलहौजी के द्वारा चलाई गई थी, और जो उनके एडॉप्ट सन हैं, गोद लिए हुए बेटे हैं, उनको ही उन, उनकी देसी रियासतों के उत्तराधिकारी माना जाएगा। Third reason, provided a sense of security of land owner, जमींदारों की भी सु-, सुरक्षा का ध्यान रखते हुए policies were made to protect land owner और जमींदार। जो पॉलिसी बनाई गई थी वो जमींदारों की और लैंड लॉर्ड्स की प्रोटेक्ट करने के लिए, give them security to right over their land, उनको कहा कि आप अपनी ज़मीन और उसके अधिकार हैं वो तुम्हारे सुरक्षित रहेंगे। ये पॉलिसीज कब की बनाई गई हैं? After the 1857 rebellion. Okay students, ये इस तरह से आपने वीडियो को ध्यान से सुनना है और question answer जो चैप्टर 5 के हैं उनको ध्यान से याद करना है। Okay students.